OMSHANTI. आज की साकार मुरली 4 दिसंबर 2020। मीठे मीठे बाबा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, बेहद का बाबा आया है तुम बच्चों का ज्ञान से श्रृंगार करने। ऊंच पद पाना है तो सदा श्रृंगारे हुए रहो। श्रृंगार कौन सा होना चाहिए? ज्ञान का, गुणों का, दिव्य गुणों के श्रृंगार से सजे हुए। प्रश्न, किन बच्चों को देखकर बेहद का बाप बहुत खुश होता है? उत्तर, जो बच्चे सर्विस के लिए एवर रेडी रहते हैं, अलौकिक और पारलौकिक दोनों बाप को पूरा फॉलो करते हैं, ज्ञान योग से आत्मा को श्रृंगारते हैं, पतितों को पावन बनाने की सेवा करते हैं, ऐसे बच्चों को देख बेहद के बाप को बहुत खुशी होती है। बाप की चाहना है मेरे बच्चे मेहनत कर ऊंच पद पाएं, मेरे बच्चे मेहनत कर ऊंच पद पाएं। OMSHANTI. रूहानी बाप रूहानी बच्चों प्रति कहते हैं, मीठे बच्चे, बच्चों, मीठे मीठे बच्चों जैसे लौकिक बाप को बच्चे प्यारे लगते हैं, वैसे बेहद के बाप को भी बेहद के बच्चे, सारे के सारे बच्चे प्यारे लगते हैं। बाप बच्चों को शिक्षा दे, शिक्षा सावधानी देते हैं कि बच्चे ऊंच पद पाएं। यही बाप की चाहना होती है। तो बेहद के बाप की भी ये इच्छा रहती है बच्चों को ज्ञान और योग के गहनों से श्रृंगारते हैं। तुमको दोनों बाप बहुत अच्छी रीति श्रृंगारते हैं कि बच्चे ऊंच पद पाए। कौन से ज्ञानों से श्रृंगारते हैं? ज्ञान और योग। ज्ञान और योग से क्या आएगा? दिव्य गुण।
कि बच्चे <clears throat> ऊंच पद पाए, अलौकिक बाप भी खुश होते हैं, पारलौकिक तो पारलौकिक बाप भी खुश होते हैं। जो अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं उन्हों को देखकर गाया भी जाता है फॉलो फादर। तो दोनों को फॉलो करना है, एक है रूहानी बाप, दूसरा फिर है अलौकिक फादर। तो पुरुषार्थ कर ऊंच पद पाना है। तुम जब भट्टी में थे तो सबको ताज सहित फोटो निकाला गया था। बाप ने तो समझाया है लाइट का ताज कोई होता नहीं, ये एक निशानी है पवित्रता की जो सबको देते हैं। ऐसे नहीं कोई सफेद लाइट का ताज होता है, ये पवित्रता की निशानी समझाई जाती है। ये पवित्रता की निशानी समझाई जाती है। पहले पहले तुम रहते हो सतयुग में, तुम ही थे ना। बाप भी कहते हैं आत्माएं और परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला दलाल। ओम शांति। तुम बच्चे ही पहले पहले आते हो, फिर पहले पहले तुमको ही घर जाना है। मुक्ति धाम के गेट्स तो भी तुमको खोलने हैं। तुम बच्चों को बाप श्रृंगारते हैं, पियर घर में वनवा में रहते हैं। इस समय तुमको भी साधारण रहना है, ना ऊंच ना नीच। बाप भी कहते हैं साधारण तन में प्रवेश करता हूं। बाबा कहते मैं साधारण तन में प्रवेश करता हूं, कोई भी देहधारी को भगवान कह नहीं सकते। किसी भी देहधारी को भगवान कह नहीं सकते। मनुष्य मनुष्य की सदगति कर नहीं सकते। सदगति तो गुरु ही करते हैं। मनुष्य साठ वर्ष के बाद वानप्रस्थ लेते हैं, फिर गुरु करते हैं। ये भी रस्म अभी की है जो फिर भक्ति मार्ग में चलती है। आजकल तो छोटे बच्चे को भी गुरु करा देते हैं। क्यों?
क्यों छोटे बच्चे को गुरु करा देते हैं कि पता नहीं मर गया तो बिना गुरु किए मर गया तो उसको मुक्ति नहीं मिलेगी, क्योंकि गुरु बिना तो मुक्ति मिल नहीं सकती। इसलिए छोटे बच्चे को ही गुरु करा देते हैं कि गुरु तो हो गया ना, मरेगा तो गुरु उसको मुक्ति दे देगा। बलवान प्रस्थ अवस्था नहीं है, परंतु अचानक मौत तो आ जाता है ना, इसलिए बच्चों को भी गुरु करा देते हैं। जैसे बाप कहते हैं तुम सभी आत्माएं हो, हक है वर्षा पाने का, हक है वर्षा पाने का। वे कह देते हैं गुरु बिगर ठौर नहीं पाएंगे, अर्थात ब्रह्म में लीन नहीं होंगे। तुमको तो लीन नहीं होना, ये भक्ति मार्ग के अक्षर हैं। आत्मा तो स्टार मिसल बिंदी है, छोटी सी बिंदी, बाप भी बिंदी ही है, उस बिंदी को ही ज्ञान सागर कहा जाता है। तुम भी छोटी आत्मा हो, उसमें सारा ज्ञान भरा जाता है। तुम फुल ज्ञान लेते हो, पूरा ज्ञान लेते हो। पासवेद, पासवेद ऑनर होते हैं ना, ऐसे नहीं कि शिवलिंग कोई बड़ा है, जितनी बड़ी आत्मा है उतना ही परम आत्मा है। आत्मा का साइज और परमात्मा का साइज बराबर है। आत्मा परम धाम से आती है पाठ बजाने। बाप कहते हैं मैं भी वहां से आता हूं, परंतु, परंतु मुझे अपना शरीर नहीं है। मैं रूप भी हूं, बसंत भी हूं, मैं रूप भी हूं, बसंत भी हूं, परम आत्मा रूप है, उनमें सारा ज्ञान भरा हुआ है। रूप का मतलब सारा ज्ञान परमात्मा में भरा हुआ है, इसलिए उसे कहते हैं ज्ञान का सागर। जब वो ज्ञान का सागर है, ज्ञान स्वरूप है, तो वो है रूप। और ज्ञान की वर्षा बरसाते हैं तो सभी मनुष्य पाप आत्मा से पुण्य आत्मा बन जाते हैं। बाप सदगति, गति सदगति दोनों देते हैं। तुम सदगति में जाते हो, <clears throat> वे है स्वीट हो। आत्मा ही इन कानों द्वारा सुनती है। ये है बसंत, क्योंकि सबको खुशी मिलती है ना। अब बाप कहते हैं मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों वापस जाना है।
उसके लिए पवित्र तो जरूर बनना है। बिना पवित्र बने कोई भी वापस घर जा ना सके। मैं सबको ले जाने आया हूं, छोड़ के नहीं जाऊंगा, सबको लेके जाऊंगा। चाहे राजी खुशी चलो, चाहे मार खा के चलो। आत्माओं को शिव की बारात कहते हैं ना। अब शिव बाबा शिवालय की स्थापना कर रहे हैं, फिर रावण आकर वैशाल्य स्थापन करते हैं। वाम मार्ग को वैशाल्य कहा जाता है। बाबा के पास बहुत बच्चे हैं जो शादी करके भी पवित्र रहते हैं। सन्यासी तो कहते हैं ये हो नहीं सकता, सन्यासी तो कहते हैं ये हो नहीं सकता जो दोनों इकट्ठे रह सके। यहां समझाया जाता है इसमें आमदनी बहुत है। पवित्र रहने से 21 जन्मों की राजधानी मिलती है, तो एक जन्म पवित्र रहना कोई बड़ी बात नहीं है। बाप कहते हैं तुम काम चिता पर बैठ बिल्कुल ही काले बन गए हो। कृष्ण के लिए भी कहते हैं गोरा और सांवरा। कब गोरा होता है
ये सतयुग में,
और काला कब होता है?
कलयुग में।
श्याम सुंदर। ये समझानी इस समय की है। इस समय संगम युग पर समझाया जाता है कि ये कलयुग के अंत में काला होता है, फिर बाग पाकर श्याम से सुंदर बनाते हैं। काम चिता पर बैठने से सांवरे बन गए, फिर उनको गांव का छोरा भी कहा जाता है। बरोबर था ना, कृष्ण तो हो ना सके। इनके ही बहुत जन्मों के अंत में बाप प्रवेश कर गोरा बनाते हैं। मतलब ब्रह्मा बाबा गांव का छोरा था। बाबा कहते हैं वो तो ठीक है, पर तो कृष्ण तो राजकुमार है, वो गांव का छोरा थोड़ा हो सकता है। अब तुमको एक बाप को ही याद करना है। बाबा आप कितने मीठे हो। कौन कहेगा बाबा आप कितने मीठे हो? कौन कहेगा? जिसको बाबा से कुछ मिला होगा, बाबा के डायरेक्शन पर चलने से सुख शांति का अनुभव हुआ होगा, वो कहेगा मीठे बच्चे, मीठे बाबा।
कितना मीठा वर्षा आप देते हो, हमको मनुष्य से देवता मंदिर लायक बनाते हो। ऐसे ऐसे अपने से बातें करनी है, मुख से कुछ बोलना नहीं है। भक्ति मार्ग में आप माशूक को याद कितना याद करते आए हो, अभी आप आकर मिले हो। बाबा आप तो सबसे मीठे हो, बाबा आप तो सबसे मीठे हो, आपको हम क्यों नहीं याद करेंगे? आपको प्रेम का शांति का सागर कहा जाता है, आप ही वर्षा देते हो, बाकी प्रेरणा से कुछ भी मिलता नहीं। बाप तो सन्मुख आकर तुम बच्चों को पढ़ाते हैं, ये पाठशाला है ना। बाप कहते हैं मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूँ, ये राजयोग है। अभी तुम मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन को जान गए हो। मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन को जान गए हो। इतनी छोटी आत्मा कैसे पाठ बजाती है? है भी बना बनाया, है भी बना बनाया। इनको कोई जात, इनको कहा जाता है अनादि अविनाशी वर्ल्ड ड्रामा, जो बना बनाया है, हमेशा चलता रहता है, ड्रामा फिरता रहता है, इसमें संशय की कोई बात नहीं। बाप सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। तुम स्वदर्शन चक्रधारी हो, तुम्हारी बुद्धि में सारा चक्र फिरता रहता है, तो उससे तुम्हारे पाप कट जाते हैं। बाकी कृष्ण ने कोई स्वदर्शन चक्र चलाकर हिंसा नहीं की। वहां तो ना लड़ाई की हिंसा होती है और ना काम कटारी की हिंसा होती है। वहां तो ना लड़ाई की हिंसा होती है और ना ही काम कटारी की हिंसा होती है। डबल अहिंसक होते हैं, डबल अहिंसक, ना तो काम कटारी चलाते ना युद्ध करते, लड़ाई करते। इस समय तुम्हारी पांच विकारों से युद्ध है, बाकी और कोई युद्ध की बात ही। अब बाप है ऊंचते ऊंच, फिर ऊंचते ऊंच ये वर्षा लक्ष्मी नारायण, इन जैसा ऊंच बनना है। जितना तुम पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद उतना ऊंच पद पाएंगे। कल्प कल्प वही तुम्हारी पढ़ाई रहेगी, अभी वही पढ़ाई रहेगी जो हर बार पढ़ते हो। अभी अच्छा पुरुषार्थ किया तो कल्प कल्प अच्छा करते रहेंगे। जिस्मानी पढ़ाई से इतना पद नहीं मिल सकता जितना रूहानी पढ़ाई से मिलता है। ऊंच से ऊंच ले लक्ष्मी नारायण बनते हैं। ये भी मनुष्य हैं परंतु दैवी गुण धारण करते हैं, इसलिए देवता कहा जाता है। बाकी आठ दस भुजाओं वाले कोई है नहीं, आठ दस भुजाओं वाले हैं नहीं। भक्ति में दीदार होता है तो बहुत रोते हैं, दुख में आकर आंसू बहुत बहाते हैं। भक्ति में दीदार होता है तो बहुत रोते हैं, दुख में बहुत आंसू बहाते हैं। यहाँ तो बाप कहते हैं आंसू आया तो
अम्मा मरे तो भी हलवा खाओ।
अम्मा मरे तो हलवा खाओ, बाबा मरे तो हलवा खाओ। आजकल तो बॉम्बे में भी कोई बीमार पड़ते हैं व मरते हैं तो बीके को बुलाते हैं कि आकर शांति दो। तुम समझाते हो आत्मा ने एक शरीर छोड़ दूसरा लिया, इसमें तुम्हारा क्या जाता है भाई? रोने से क्या फायदा? कहते हैं इनको काल खा गया, ऐसी कोई चीज है नहीं काल जो खा जाए। ये तो आत्मा आप ही एक शरीर छोड़ जाती है, अपने समय पर शरीर छोड़कर भागती है। काल किसे कहते हैं? समय को।
समय
समय किसी को खाता नहीं।
पता नहीं
समय आया, ड्रामा अनुसार हर आत्मा ने अपना पार्ट बजाया। हर एक ने समय आने पर एक शरीर छोड़ना है, दूसरा लेना है। पर उसमें समय का क्या कसूर है? समय तो चल रहा है, समय तो किसी को पकड़ नहीं रहा। हर एक आत्मा समय के अनुसार एक्यूरेट टाइम पर एक्यूरेट रोल प्ले कर रही है। इसमें समय को दोष देना ये अज्ञानता है। अपने समय पर शरीर छोड़कर भागती है, बाकी काल कोई चीज नहीं है। सतयुग में गर्भ में महल, गर्भ महल होता है। क्यों? क्योंकि गर्भ में आत्मा को कोई तकलीफ नहीं, उसको सारी सुविधाएं उपलब्ध होती हैं जिससे वो अपने शरीर की रचना अच्छी बना पाता है।
नहीं होती।
सजा की बात ही नहीं है। वहां तुम्हारे कर्म अकर्म हो जाते हैं, माया ही नहीं जो विकर्म हो। तुम विकर्मा जीत बनते हो। पहले पहले विकर्मा जीत संवत चलता है, फिर भक्ति मार्ग शुरू होता है तो विक्रमी संवत चलता है। पहले होता है विकर्मा जीत, फिर होता है विक्रमी संवत।
इस समय जो विकर्म किए हैं उन पर जीत पाते हो, नाम रखा जाता है विकर्माजीत। फिर द्वापर में विकर्म राजा हो जाता है, विक्रम राजा हो जाता है। विकर्म करते रहते हैं। सुई पर अगर कट चढ़ी हुई होगी तो चुंबक खींचेगा ही नहीं। जितना पापों की कट उतरती जाएगी तो चुंबक खींचेगा। बाप तो पूरा प्योर है, तुमको भी पवित्र बनाते हैं योग बल से। जैसे लौकिक बाप भी बच्चों को देखकर खुश होते हैं ना, बेहद का बाप भी खुश होते हैं, बेहद का बाप भी खुश होता है बच्चों की सर्विस पर। बच्चे बहुत मेहनत भी कर रहे हैं, सर्विस पर तो हमेशा एवर रेडी रहना है। तुम बच्चे हो पतितों को पावन बनाने वाले ईश्वरीय मिशन, अभी तुम ईश्वरीय संतान हो, तुम ईश्वरीय संतान हो। बेहद का बाप है और तुम सब बहन भाई हो, बस और कोई संबंध नहीं। मुक्ति धाम में है ही बेहा बाप और तुम आत्माएं, भाई भाई। फिर तुम सतयुग में जाते हो, वहां एक बच्चा एक बच्ची, बस। यहां तो बहुत संबंध रहते हैं। कितने? चाचा, काका, मामा। हम्म, हम्म। मूल वतन में तो स्वीट होम है, मुक्ति धाम। उसके लिए मनुष्य कितना यज्ञ तप आदि करते हैं, परंतु वापस तो कोई जा भी ना सके। गपोड़े बहुत मारते रहते हैं। सर्व का सदगति दाता तो है ही एक, दूसरा ना कोई। अभी तुम हो संगम पर, यहाँ है ढेर मनुष्य, सतयुग में तो बहुत थोड़े होते हैं। स्थापना फिर विनाश होता है। अभी अनेक धर्म होने कारण कितना हंगामा है। तुम 100% सॉल्वेंट थे, फिर 84 जन्मों के बाद 100% इंसॉल्वेंट बन पड़े हो। अब बाप आकर सबको जगाते हैं, अब जागो। सतयुग में सतयुग आ रहा है। सतयुग बा, सत्य बाप ही तुमको 21 जन्मों का वर्षा देते हैं। भारत ही सचखंड बनाता है, बाप सचखंड बनाते हैं। भारत सचखंड बनता है और बाप सचखंड।
बना।
झूठखंड फिर कौन बनाता है? पांच विकारों रूपी रावण। रावण का कितना बड़ा बुत बनाते हैं, फिर उसको जलाते हैं, क्योंकि ये नंबर वन दुश्मन है। मनुष्यों को ये पता नहीं है कि कब से रावण का राज्य हुआ है। बाप समझाते हैं, आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य, बाकी रावण कोई मनुष्य नहीं जिसको मारना है। इस समय सारी दुनिया पर रावण राज्य है। बाप आकर राम राज्य स्थापन करते हैं, फिर जय जयकार हो जाती है, वहां सदैव खुशी रहती है। वो है सुखधाम। इनको कहा जाता है पुरुषोत्तम संगम युग। बाप कहते हैं इस पुरुषार्थ से ही तुम ये बनने वाले हो, तुम ये बनने वाले हो। चित्र भी बनाए थे, बहुत आए, फिर सुनंती कथंती भगंती हो गए। बाप आकर तुम बच्चों को बहुत प्यार से समझाते हैं। बाप टीचर प्यार करते हैं, गुरु भी प्यार करते हैं। सतगुरु का निंदक ठोर ना पाए। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट सामने खड़ी है, उन गुरुओं के पास तो एम ऑब्जेक्ट कोई होता ही नहीं। वे कोई पढ़ाई नहीं है, ये तो पढ़ाई है। इनको कहा जाता है यूनिवर्सिटी कम हॉस्पिटल, जिससे तुम एवर हेल्दी एवर वेल्दी बनते हो। यहां तो है ही झूठ, गाते भी हैं झूठी काया <coughs> झूठी माया झूठा ये संसार। और सतयुग है सच का। वहां तो हीरे ज्वारातों के महल होते हैं। सोमनाथ का मंदिर भी भक्ति मार्ग में बनाया है। कितना धन था, फिर मुसलमानों ने आकर लूटा, बड़ी बड़ी मस्जिदें बनाई। बाप तुमको कारून का खजाना देते हैं, शुरू से ही तुमको सब साक्षात्कार कराते आए हैं। बाप <clears throat> अल्लाह अव्वल दीन बाबा है, अल्लाह अव्वल दीन, अल्लाह आकर सबसे पहला धर्म स्थापन करते हैं। अव्वल दीन बाबा ही है ना, पहला पहला धर्म स्थापन करते हैं, और वो है डीटीज्म, देवी देवता धर्म, आदि सनातन देवी देवता धर्म। जो धर्म है नहीं, अब नहीं है। वे फिर से स्थापन होता है। सब जानते हैं प्राचीन सतयुग में इन्हों का ही राज्य था, उनके ऊपर कोई नहीं। डीटी राज्य को ही पैराडाइज कहा जाता है। अभी तुम जानते हो, फिर औरों को बताना है। सबको कैसे पता पड़े जो फिर ऐसा कोई उलाना ना दे कि हमको पता नहीं पड़ा। तुम सबको बतलाते हो, फिर भी बाप को छोड़कर चले जाते, फिर भी बाप को छोड़कर चले जाते। ये हिस्ट्री मस्ट रिपीट। बाबा के पास आते हैं तो बाबा पूछते हैं, आगे कभी मिले हो? कहते हैं हाँ बाबा, पांच हजार साल पहले हम मिलने आए थे। बेहद का बाप वर्षा लेने आए थे। बेहद के बाप से, बेहद के बाप का वर्षा, बेहद के बाप से वर्षा लेने आए थे। कोई आकर सुनते हैं, कोई को साक्षात्कार होता है। ब्रह्मा का तो, ब्रह्मा का तो ये वे याद आता है, ब्रह्मा का तो वे याद आता है। फिर कहते हैं हमने तो यही रूप देखा था। बाप भी बच्चों को देख खुश होते हैं। तुम्हारी अविनाशी ज्ञान रत्नों से झोली भरती है ना, ये पढ़ाई है। सात दिन का कोर्स लेकर फिर भल कहाँ भी रहे मुरली के आधार पर चल सकते हैं। सात दिन में इतना समझाएंगे जो फिर मुरली को समझ सकेंगे। बाप तो बच्चों को सब राज अच्छी रीति समझाते हैं। अच्छा,
अच्छा।
मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
सिक्की
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
और नमस्ते रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, स्वदर्शन चक्र फिराते पापों को भस्म करना है। रूहानी पढ़ाई से अपना पद श्रेष्ठ बनाना है। किसी भी परिस्थिति में आंसू नहीं बहाने हैं।
नहीं।
ये वानप्रस्थ अवस्था में रहने का समय है, इसलिए वनवा में बहुत साधारण रहना है, ना बहुत ऊंच ना बहुत नीच। वापस जाने के लिए आत्मा को संपूर्ण पावन बनाना है। वरदान, मनन शक्ति द्वारा बुद्धि को शक्तिशाली बनाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान भव। मनन शक्ति ही दिव्य बुद्धि की खुराक है। जैसे भक्ति में सिमरन करने के अभ्यासी हैं, ऐसे ज्ञान में स्मृति की शक्ति है। इस शक्ति द्वारा मास्टर सर्वशक्तिमान बनो। रोज अमृत वेले अपने एक टाइटल को स्मृति में लाओ।
एक टाइटल को स्मृति में लाओ और मनन करते रहो तो मनन शक्ति से बुद्धि शक्तिशाली रहेगी। शक्तिशाली बुद्धि के ऊपर माया का वार नहीं हो सकता, परवश नहीं हो सकते, क्योंकि माया सबसे पहले व्यर्थ संकल्प रूपी बाण द्वारा दिव्य बुद्धि को ही कमजोर बनाती है। इस कमजोरी से बचने का साधन है मनन चिंतन, मनन शक्ति। दिव्य बुद्धि स्लोगन है, आज्ञाकारी बच्चे ही दुआओं के पात्र हैं। दुआओं का प्रभाव दिल को सदा संतुष्ट करता है। ओम शांति।